नमस्कार, एक बार फिर से आपका study shot में स्वागत है। मैं हूं सुखदेव कंबोज और आज हम बात करेंगे एक रीजनिंग के नए टॉपिक के बारे में जिसका नाम है दोस्तों अल्फ़ाबेट टेस्ट, जिसको कई बुक्स के अंदर वर्णमाला परिक्षण बोलते हैं हिंदी के अंदर। तो इससे क्वेश्चन जरूर आता है आपके एग्जाम के अंदर। तो इससे पहले हमने जो रीजनिंग का टॉपिक किया था वो किया था कोडिंग डिकोडिंग, जिसमें हमने देखा था ए से जेड तक जितने भी अक्षर होते हैं हमारे अल्फ़ाबेट्स, उनका हमने क्रम याद किया था, उनका उल्टा क्रम याद किया था। उससे एक स्टेप बढ़ करके आगे ये टॉपिक आता है अल्फ़ाबेट टेस्ट। तो मैं यहाँ मान के चलता हूँ कि आपको ए से जेड का सभी का क्रम संख्या याद है और उनका उल्टा क्रम भी आपको याद है, तभी आपसे ये क्वेश्चन हो पाएंगे। तो बढ़ते हैं दोस्तों, बोर्ड पर कुछ क्वेश्चन लिखे हुए हैं, डायरेक्ट क्वेश्चनों पर आते हैं। क्वेश्चन कैसे आते हैं, पहले सिंपल क्वेश्चन लेकर के चलेंगे, धीरे धीरे उनका लेवल बढ़ाते चले जाएंगे और एग्जाम के अंदर जितने भी टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं वो सब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों बात करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का। फर्स्ट क्वेश्चन की क्या कहता है कि अंग्रेजी वर्णमाला में, यानी ए से जेड तक अंग्रेजी वर्णमाला में अक्षर के के बाईं ओर से पांचवें अक्षर के बाईं ओर पांचवां अक्षर कौन सा है। तो इस तरीके से बायां दायां दे करके वो आपको उलझाने की कोशिश करता है, लेकिन ये सिंपल से सिंपल क्वेश्चन मैंने फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है, तो इसको देखते हैं सॉल्व कैसे करते हैं। <clears throat> तो आपको देखना है अक्षर किसकी बात हो रही है, के। मुझे पता है कि के कितने नंबर पे आता है, ग्यारह नंबर पे करेक्टर आता है के। तो, तो के के बाईं ओर से पांचवें, तो मुझे पता है कि ये जो मेरा हाथ है ये दायां, इसी को वर्णमाला का भी ये दायां होता है और इधर वाला पक्ष जो होता है ये बायां होता है दोस्तों। तो अब देखते हैं क्वेश्चन में क्या कहा गया है। कहता है के के बाईं ओर से पांचवां, के के बाईं ओर से पांचवां। तो इसके अगर मैं इधर जाऊंगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसमें से माइनस करना पड़ेगा। ग्यारह में से अगर मैं पांच घटाऊंगा तो कितने जाएंगे, छः। तो मतलब इधर से छठे करेक्टर की बात हो रही है। उसने कहा ना के के बाईं ओर से पांचवां अक्षर, तो के के बाईं ओर से पांचवां अक्षर कौन सा हो गया, छठे नंबर पर। छठे नंबर पे कौन सा आता है, एफ करेक्टर आता है। तो बाईं ओर से पांचवें के बाईं ओर पांचवां, इसके फिर हमारे को बाईं और पांचवां जाना है। अगर इसमें से फिर से मैं माइनस कर देता हूं पांच, तो कितने पे पहुंच जाऊंगा, छह माइनस पांच, एक पे पहुंच जाऊंगा और एक नंबर पे करेक्टर आता है दोस्तों ए। तो मेरा आंसर हो जाएगा ए। फिर से देख लेते हैं दोस्तों क्वेश्चन क्या पूछा गया था। कहता अंग्रेजी वर्णमाला में के के बाईं ओर से पांचवां अक्षर, पहले यहीं तक रुकना है मेरे को, के से बाईं ओर से पांचवां अक्षर। तो के के बाईं ओर यानी इस साइड वो चल रहा है, घटते क्रम में चल रहा है, तो मैं क्या करूंगा, ग्यारह में से पांच घटा दूंगा। फिर मेरे पास आया छठा करेक्टर, मुझे पता है एफ होता है, और फिर उसके बाद कह रहा है उसके और बायां चलो पांच, पांच स्थान और बायां चलना है, तो मैंने पांच और घटा दिया, पांच और घटाया तो मेरे पास आया संख्या वन, और वन पे होता है ए। तो आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों ए। तो ये सबसे सिंपल तरीके का क्वेश्चन है, बहुत एग्जाम में कम पूछने के चांस है। धीरे धीरे बढ़ते हैं कॉम्प्लेक्स क्वेश्चनों की तरफ।
जैसे अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए। वैसे दोस्तों आपको पता है अंग्रेजी वर्णमाला हमारी ए से लेकर के जेड तक लिखी जाती है, जिसमें ए पहले नंबर का करेक्टर होता है और छब्बीसवें नंबर का अल्फाबेट जो होता है वो जेड होता है। अब ये क्वेश्चन दिया गया कि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए, मतलब ए से जेड ना लिखा ना लिखा जाए, जेड से ए की तरफ लिखा जाए। इस तरीके से लिखा गया दोस्तों, क्रम संख्या वही रहेगी, ये याद रखिएगा। कहता क्रम में लिख दिया जाए तो के के दाएं सातवां अक्षर कौन सा होगा। तो के के दाएं सातवां अक्षर आपको ज्ञात करना है कि के के दाएं सातवां कौन सा होगा। तो मैं देखता हूं दोस्तों, जहां पे आपको पर्टिकुलर करेक्टर दे करके आपसे पूछा जाए तो करेक्टर आप जरूर लिख लीजिए। जो अल्फाबेट आपको दे रखा है, के मुझे पता है ग्यारहवें नंबर पे आता है, और अगर मैं नॉर्मली बात करूं तो वर्णमाला मेरी कैसी लिखी जाएगी, इस तरीके से जे के एल एम इस तरीके से। लेकिन अब क्या कह रहा है कि विपरीत क्रम में लिखा गया उसको, तो अब सिंपल आपको कुछ नहीं करना, के को लिख करके इसको लिखने का अंदाज बदल देना। अब मेरी वर्णमाला इधर से जाएगी, मतलब जे इधर आएगा, के इधर आएगा, फिर एल इधर आएगा, एम इधर आएगा, इस तरीके से वर्णमाला मेरी जा रही है। अब देखते हैं क्वेश्चन, मेरे को पता लग गया वर्णमाला किस तरीके से लिखी कि आपको सारे करेक्टर लिखने की जरूरत नहीं है। तो कहता के के दाएं सातवां अक्षर, के के दायां अब कौन सा बनेगा, बायां दायां वही रहेंगे, के के दायां इधर वाला बनेगा, मतलब के के इधर जाना है मुझे, तो अब क्या करना पड़ेगा मेरे को, घटाना पड़ेगा। घटाना क्यों पड़ेगा, क्योंकि इधर जाऊंगा तो देखो इसका बारह नंबर होता है, इसका तेरह नंबर होता है। अब इधर जाऊंगा तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा, उल्टा हो जाएगा क्योंकि विपरीत क्रम है, तो उल्टा होगा। तो अब मेरे को जाना है इधर, दाएं सातवां करेक्टर देखना है मेरे को, सातवां अल्फाबेट, तो मैं क्या करूंगा, इसमें से सात क्या कर दूंगा, माइनस कर दूंगा। ग्यारह में से मैं अगर मैं सात माइनस कर देता हूं तो मेरे पास आता है दोस्तों चार, चार नंबर का करेक्टर आ जाएगा मेरा डी, ई आ जाएगा आपका आंसर। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। तो दोस्तों देखते हैं हमारे नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं अल्फाबेट टेस्ट के। आपको बोर्ड पे दो क्वेश्चन लिखकर ये मिलेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, अंग्रेजी वर्णमाला विपरीत क्रम में लिखने पर बाएं से चौदहवें अक्षर के दाएं आठवां अक्षर कौन सा होगा। एक क्वेश्चन और लिखा है, अंग्रेजी वर्णमाला विपरीत क्रम में लिखने पर दाएं से दसवें अक्षर के दाएं तीसरा अक्षर कौन सा होगा। ये दोस्तों एक नेक्स्ट स्टेप का क्वेश्चन है। इसके बाद और भी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन आएंगे तो हम धीरे वन बाय वन बढ़ते चले जाएंगे। क्वेश्चन देखते हैं कैसे होता है दोस्तों। क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, अंग्रेजी वर्णमाला को लिखना है विपरीत क्रम में। विपरीत क्रम में नॉर्मल कंडीशन अगर मैं देखूं दोस्तों क्या होती है, अंग्रेजी वर्णमाला कैसे लिखी जाती है, ए से लेकर के जेड तक लिखी जाती है। यानी ए होता है पहला करेक्टर और जेड होता है छब्बीसवां करेक्टर, इस तरीके से लिखी जाती है। और इधर का पक्ष अगर मैं देखूं तो होता है बायां और ये होता है दायां।
ये हो गई नॉर्मल कंडीशन दोस्तों। अब वो कहता है कि अंग्रेजी वर्णमाला को करना है मेरे को विपरीत क्रम में। अगर मैं इसको विपरीत क्रम में करूंगा तो मेरा क्या हो जाएगा, जेड से ए हो जाएगा, यानी ए रहेगा तो पहले नंबर पे ही, लेकिन इसको लिखने का क्रम बदल गया है, ये रहेगा छब्बीसवें पे, और यही बायां होगा यही, और ये होगा दायां। बायां दायां वही रहेंगे क्योंकि आपके हाथ के हिसाब से, पोजीशन के हिसाब से आपका क्वेश्चन होता है। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है। कहता है विपरीत क्रम में लिख दिया, हमने लिख दिया विपरीत क्रम में। कहते हैं बाएं से चौदहवें के दाएं आठवां अक्षर। तो अब दोस्तों इस पे एक बात ध्यान रखनी है, जब आपको कोई पर्टिकुलर कैरेक्टर, पर्टिकुलर अल्फाबेट ना दिया जाए और पूरी की पूरी वर्णमाला के बारे में बात की जाए तो आपको बाएं दाएं से रिलेटेड दो बातें याद रखनी है। बातें सिर्फ इतनी याद रखनी है, समान प्लस समान क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, असमान हो जाएगा, असमान क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है। अब इसके मायने क्या है, मैं कह रहा हूं समान समान होगा तो वो घट जाएगा और असमान होगा तो वो जुड़ जाएगा। असमान और समान का मतलब यहाँ पे ये है दोस्तों कि अगर बायां और बायां दे रखा है आपको क्वेश्चन के अंदर तो इसका मतलब वो घटने वाला है, और बायां और दायां दे रखा है तो इसका मतलब वो जुड़ने वाला है। एक जैसे मिल जाए तो आपको वो घटेंगे और एक जैसे अलग अलग हो तो वो जुड़ेंगे। तो मुझे देखते हैं कि बाएं और दायां दो दे रखे हैं मेरे पास, तो इसका मतलब ये जुड़ जाएंगे, इनकी पोजीशन जुड़ जाएगी। चौदह नंबर और आठ नंबर, इसको अगर आप जोड़ेंगे, चौदह और आठ कितने होते हैं दोस्तों, बाईस। बस सबसे पहला आपको काम यही करना है। अब आगे क्वेश्चन देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या दे रखा है। कहते हैं कि विपरीत क्रम में लिखने और बाएं से चौदहवें के दाएं आठवां अक्षर। तो मैंने क्या करना है, दोनों को जोड़ दिया, मैंने देखा असमान आए हुए हैं, मैंने दो, दोनों की पोजीशन को जोड़ दिया। लेकिन फर्स्ट पोजीशन हम मैं मानूंगा किसको, जो पहले लिखी गई है। पहले क्या लिखी गई है, बाईं लिखी गई है। तो मेरे को देखना है बाएं से बाईसवां करेक्टर। अब आपका क्वेश्चन ये बन गया, बाएं से बाईसवां करेक्टर किसके अंदर, जब मेरी वर्णमाला क्या लिखी गई हो, विपरीत क्रम में। अब मैं देखता हूं बाएं से बाईसवां करेक्टर कौन सा बनता है। तो मेरा बायां कौन सा है, ये वाला। बाएं से बाईसवां करेक्टर देखना है। अगर मैं नॉर्मल कंडीशन में मेरे से ये क्वेश्चन पूछा जाता, अगर ये यहां पे ना दिया होता विपरीत, तो मैं बाएं से बाईसवां करेक्टर मेरा कौन सा होता, बाईसवें नंबर पे क्या आता है आपका, वी आता है बाईसवें नंबर पे। लेकिन अब उसने क्या किया कि इसको विपरीत क्रम के अंदर लिखा गया, यानी करेक्टर को ऐसे लिखा गया है जेड से ए तक। मेरे को काम कुछ नहीं करना, काम यही करना है, आप नॉर्मल कंडीशन में ही इसको लेकर के चलो। नॉर्मल कंडीशन में अगर मैं देखता हूं तो बाएं से बाईसवां मेरा बनता है वी, और वी का बस आप ग्रुप देख लो कि वी का उल्टा अक्षर कौन सा होता है। वी का उल्टा अक्षर होता है दोस्तों ई। बस आपका यही आंसर आ जाएगा दोस्तों।
आपका आंसर आएगा ई। आप अगर इधर बाएं से देखोगे बाईसवां करेक्टर तो ई बनेगा। बस आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है। सबसे पहला काम आपने देखना है कि बायां दायां दे रखा है, आपने कर दिया प्लस दोनों पोजीशन को, चौदह और आठ होगी बाईस। उसके बाद मेरे को देखा है बाएं से पूछा हुआ है तो बाएं से नॉर्मल कंडीशन में ए से शुरू होगा और जेड से खत्म होगा, तो बाएं से ही मैं नॉर्मल कंडीशन में ही देखूंगा। सबसे पहले बाईसवां करेक्टर मेरा बनता है बीस, वी, बाईसवें नंबर पे आता है। अब मुझे विपरीत क्रम दिया हुआ है, ये वाला पूछा है, तो मैंने इसका क्या कर देना, इसका जो ग्रुप में जो उल्टा होता है बस आपको वो करेक्टर देख लेना है। वी का उल्टा होता है ई, तो आपका ई आंसर आ जाएगा। इतनी सी बात आपको करनी है दोस्तों। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है, वही काम करना है विपरीत क्रम में लिखने पर, दाएं से दाएं। अब देखो मैंने दाएं और दाएं एक जैसा आ गया। अब मैंने क्या करना है, पोजीशंस को एक जैसी है तो मैंने घटा देना है। दस में से तीन गए, कितने, सात बच गए। सात आप साइड में लिख लीजिए। आपको सातवीं पोजीशन देखनी है, कहां से, जो फर्स्ट आपका करेक्टर दे रखा है, दाएं से सातवीं पोजीशन देखनी है। कब, विपरीत क्रम में देखनी है। लेकिन मैं विपरीत क्रम में इसको देखूं या इसमें देखूं, वैसे दोनों से आंसर आ जाएगा, जैसे मैंने पहले भी निकाला। अब देखते हैं कि कहता है कि दाएं से आप देखो कौन सी सातवीं पोजीशन। अगर मैं इधर से सातवीं पोजीशन देखता हूं तो कौन सी बनती है, मेरा सिंपली यहीं से आंसर आ जाएगा। दाएं से सातवीं, पहली ये बन रही है, दूसरी क्या बनेगी, वही सेम बी बनेगी, और इधर से अगर मैं चलूंगा तो सातवां करेक्टर मेरा वही आएगा, कौन सा, जी, जी आता है सातवें नंबर पे। और मेरे से इधर से ही तो पूछा है, अगर इधर से पूछा था, अगर बाएं से पूछता तो मैं पहले वाला फॉर्मूला, पहले वाले जैसे मैंने किया है कि नॉर्मल कंडीशन में लेकर के उसका उल्टा कर दिया, तो मैं वैसे कर लेता। लेकिन इसने पूछा ही दाएं से, दाएं से पूछा तो मैं डायरेक्ट इस तरीके से चल रही है मेरी वर्णमाला, तो दाएं से सातवां वही करेक्टर हो जाएगा जी, जो नॉर्मल आता है, तो जी आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। कुछ क्वेश्चन और देखते हैं, थोड़े और एडवांस लेवल के और कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन आते हैं, तो देखते हैं कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन किस तरीके से आपसे पूछे जाते हैं। जैसे बोर्ड पे एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में अगर मैं लिख दूं तो दाएं से पंद्रहवां अक्षर मेरे पास कौन सा होगा। अब बात करते हैं ये अर्धांश क्या चीज़ होती है। प्रथम अर्धांश आपसे पूछा है तो प्रथम अर्धांश जिसको फर्स्ट हाफ बोलते हैं, आपको पता है ए से जेड तक होते हैं छब्बीस करेक्टर, और इनका जो अर्धांश होता है दोस्तों ए से लेकर के जेड तक एम पर आकर के आधा हो जाता है, यानी ए से एम तक ये तेरह अक्षर होते हैं और तेरह अक्षर इधर होते हैं, तेरह इधर होते हैं और तेरह इधर होते हैं। ए से एम तक इसको फर्स्ट हाफ बोला जाता है, प्रथम अर्धांश बोला जाता है, और एन से लेकर के जेड तक जो होता है उसको द्वितीय अर्धांश बोला जाता है, second half of the alphabets बोला जाता है आपका। तो इसी पे क्वेश्चन आपसे कई बार पूछ लेता है, कहता है कि प्रथम अर्धांश को अगर विपरीत क्रम में लिख दिया जाए, प्रथम अर्धांश मेरा लिखा जाता है ए से एम तक, कहता है इसको विपरीत क्रम में लिख दिया जाए, मतलब ए की जगह एम आ जाए, एम की जगह ए आ जाए। तो मैं इसको उल्टा कर दूं तो एम से ए लिखा गया है। अब द्वितीय अर्धांश के बारे में इसने कोई सूचना नहीं दी, तो इसका मतलब जब तक आपको सूचना नहीं दी जाए इसका मतलब वो एज it is लिखा गया, मतलब एन से जेड तक लिखा जाए। स्टूडेंट ये गलती करते हैं कि उसने देखा कि प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में, तो वो पूरी की पूरी सेकंड को भी विपरीत में ले लेते हैं, लेकिन ऐसा आपको नहीं करना है। तो इनका क्रम वही रहेगा, ए एक नंबर पे रहेगा और ये तेरह नंबर पे ही रहेगा। अब ये कहता है कि इस तरीके से लिख दिया, उसके बाद कहता है कि दाएं से पंद्रहवां अक्षर, मैंने आपको बताया जो आपका दायां है वो दायां दायां रहेगा और जब बायां है बायां रहेगा। तो मेरा दायां ये है, तो दाएं से आपको पूछा है पंद्रहवां अक्षर पूछा है, तो दाएं से पंद्रहवां, मुझे पता है यहां आकर के कितने करेक्टर पूरे हो जाते हैं, तेरह, मतलब तेरहवें नंबर पे आता है ये। इधर से अगर मैं देखूं तो एन आएगा, एन आएगा तेरहवें पे, और मेरे से पूछा कितने नंबर का, पंद्रहवें नंबर का। चौदहवें पे जैसे आएगा, लेकिन यहाँ पे पहले आता एम, अगर ये सही लिखा होता तो, लेकिन उसने विपरीत क्रम में लिख दिया। अब चौदहवें नंबर का करेक्टर कौन सा हो गया, ए हो गया। ये चौदहवें का हो गया तो पंद्रहवें का कौन सा हो गया, इससे जस्ट बाद वाला, इससे जस्ट बाद वाला कौन सा आएगा दोस्तों, बी आएगा। तो इस तरीके से आपको आंसर देना है। तो फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ को किस तरीके से लिख रहा है ये आपको ध्यान में रखना है। बहुत ईजी क्वेश्चन हो जाते हैं, लेकिन थोड़ा सा दिमाग आपको यूज करना है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन में दोस्तों एक लैंग्वेज लिखी होती है, आपको ये लैंग्वेज आपको एग्जाम के अंदर मिलेगी, इसके बाद क्वेश्चन मिलेगा। कहता है दिए गए शब्द में अक्षरों के ऐसे कितने युग्म हैं, ऐसे युग्म मतलब जोड़े, पेयर्स, जिनके बीच उतने ही अक्षर होते हैं जितने कि अंग्रेजी वर्णमाला में उनके बीच होते हैं। अब आपके पास सपोज करो एक शब्द दे दिया, शब्द आपका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं अपने, K L I N G, cling आपको एक शब्द दिया गया है, आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है। शब्द में अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े बनेंगे जिनमें उतने ही अक्षर होंगे जितने की अगर अंग्रेजी वर्णमाला में देखें तो उनके बीच में होते हैं। तो आपको क्वेश्चन करने के दो तरीके आपको बताता हूं, तो दोनों तरीके से आप कैसे भी कर सकते हो। अगर आपको नंबरिंग याद है क्वेश्चन की तो आप जस्ट क्या करो, नंबर लगाओ इस पर, जी सात नंबर पे आता है, ये चौदह पे आता है, ये नौ पर आता है, ये बारह पे आता है और ये ग्यारह पे आता है। तो अब आप गिनना स्टार्ट करो, बाएं से दाएं और दाएं से बाएं, दोनों तरफ आपको गिनना है। अगर मैं इधर से देखूं तो ग्यारह बारह जो आप बोल रहे हो, और अगर आपको मिल जाए नेक्स्ट करेक्टर तो वो एक जोड़ा बन गया। आपने बोला ग्यारह से स्टार्ट किया, बारह, इधर बारह है तो आपका एक जोड़ा बन गया, यानी आपका एक जोड़ा बन चुका है। ग्यारह बारह, फिर आपने बोला तेरह, तेरह है नहीं इधर, इधर तो नौ लिखा हुआ है, फिर बोला चौदह, चौदह है, तो इसका मतलब ये आपका के के साथ दूसरा जोड़ा भी बन गया। तो मतलब मेरे पास एक जोड़ा ये प्राप्त हो गया, एक जोड़ा ये प्राप्त हो गया। फिर आगे के से ही देखना है चौदह, फिर आगे पंद्रह, लेकिन मेरे पास यहाँ पे पंद्रह नहीं मिला, तो के के इधर कोई करेक्टर है नहीं, तो मैं के से इधर गिनूंगा नहीं। अब बात करेंगे एल की। एल का नंबर कौन सा है, बारह, तो बारह से गिनती स्टार्ट करूंगा, तेरह नहीं है इधर, चौदह है, इसका मतलब एल से मेरे पास एक जोड़ा मिल गया।
चौदह के बाद आगे पंद्रह, लेकिन पंद्रह नंबर मेरे पास है नहीं। इधर देखूं तो बारह से अगला करेक्टर गिनूंगा तेरह, आपको घटते क्रम में नहीं गिनना है, वैसे गिनना बारह से आगे ही है, चाहे इधर गिनो चाहे इधर गिनो। तेरह लेकिन इधर है नहीं तो आप इसको छोड़ दोगे। मतलब एल से कितना मेरे पास मिल गया, एक जोड़ा मिल गया, यानी टोटल मेरे पास अभी तक जोड़े मिल गए तीन। अब के हो गया, एल हो गया, आई देखते हैं। आई का नंबर है नौ, नौ से आगे गिनना प्रारंभ करेंगे। दस नहीं मिला, ग्यारह नहीं मिला, दस ग्यारह नहीं है, मतलब आई से कोई भी जोड़ा नहीं। एन से देखूं, एन का नंबर है चौदह, पंद्रह नहीं है, पंद्रह सोलह सत्रह, इसका भी कोई जोड़ा मेरे को मैच नहीं हुआ। जी का देखता हूं, ये सात नंबर पे है, इधर कोई है नहीं तो गिनने की जरूरत नहीं है। इधर देखिए आठ नौ, आपने नौ बोला, नौ आपको मिल गया, तो मतलब जी से एक जोड़ा मेरे को मिल गया, तो एक जोड़ा और आ गया मेरे पास। फिर आपने रुकना नहीं है, नौ से दस ग्यारह आपको फिर एक और मिल गया, तो मतलब एक पेयर आपको और मिल गया। मतलब जी के आपके टोटल पेयर कितने हो गए, दो। तो टोटल पेयर मेरे पास कितने हो गए, एक दो तीन चार और पांच। मतलब इसके अंदर पांच जोड़े ऐसे हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर हैं जितने की वर्णमाला में उनके बीच में होते हैं। तो इस तरीके से आपको सॉल्व कर सकते हो अगर आपको नंबरिंग याद है तो। अगर आपको नंबरिंग याद नहीं है तो भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। कैसे सॉल्व कर सकते हो देख लेते हैं। यही शब्द लेते हैं दोस्तों वापस से क्लिंग। तो मैं तो कहता हूं नंबरिंग याद है तो बहुत ईजी हो जाता है, नहीं तो आपको पूरा वो गिनना पड़ेगा। अब आप बोलो के से जे के एल एम, जैसे आप बोलते हो वर्णमाला में वैसे आपको बोलना पड़ेगा। के को पकड़ो, के एल, के के बाद आता है एल, लेकिन एल मेरे पास है तो इसका मतलब एक जोड़ा बन गया। एल के बाद आता है एम, मेरे पास है नहीं, एन आता है तो एक जोड़ा और बन गया। एन के बाद ओ आता है, लेकिन ओ है नहीं इधर, के के इधर है नहीं कुछ, तो आपको इधर गिनना नहीं, दोनों तरफ आपको चलना है। एल से देखो, एल के बाद क्या आता है, एम है नहीं, एन आता है, तो एन ओ है नहीं तो छोड़ दीजिए। इधर देखिए जे के एल, एल के बाद आता है एम, एम है नहीं इधर। अब आई के बाद जे के है नहीं इधर, जे के आ गया, आई के साथ एक जोड़ा बन गया इस तरीके से। तो एन ओ है नहीं इधर, ओ पी क्यू इधर भी नहीं है, तो जी के उधर कुछ है नहीं, एच आई तो बन गया एक, जे के और बन गया एक। तो इस तरीके से आप कैसे भी कर सकते हो, लेकिन आपको नंबर्स अगर याद हैं तो आप बहुत ही ईजी, बहुत ही फास्ट कर जाओगे, क्योंकि आपको डायरेक्ट दिखता है कि सात आठ नौ लिखा हुआ है, इस तरीके से आपको गिनना पड़ेगा। तो आप संख्या में जाइए तो वो आपके लिए ज़्यादा ईजी रहेगा। तो दोस्तों इसमें फाइनल देखते हैं कुछ क्वेश्चन और जो बनते हैं आपके इस टॉपिक पर, उसके बाद ये टॉपिक में कुछ नहीं रह जाता, फिनिश हो जाता है। तो देखते हैं दोस्तों, देखते हैं कुछ और क्वेश्चंस पे। ये हमारे दो फाइनल क्वेश्चन जो इस टॉपिक के अंदर बच जाते हैं वो हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन दे रखा है, कस्टमाइज के सभी व्यंजनों को पहले अक्षर से व सभी स्वरों को अगले अक्षर से स्थापित कर दिया जाए, यानी बदल दिया जाए, तो फिर सभी को वर्णमाला के अनुसार लगाया तो दाएं से चौथा आपसे पूछा है, दाएं सिरे से चौथा अक्षर पूछा है। और एक क्वेश्चन आपको दे रखा है ये वाला। तो सबसे पहले इस पर नज़र देख करते हैं ये क्वेश्चन आपका कैसे होगा। तो आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ए से जेड के अंदर जितने हमारे 26 करेक्टर होते हैं, इसके अंदर 5 तो होते हैं हमारे स्वर, जिसको वॉवल्स बोलते हैं, ए ई आई ओ और यू. ये 5 जो करेक्टर होते हैं ये हमारे क्या होते हैं, स्वर होते हैं, और इनको छोड़ करके बाकी जितने भी बच जाते हैं वो होते हैं व्यंजन। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए ये जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बात करते हैं क्वेश्चन के अंदर कैसे दे रखा है आपको। कहता है कस्टमाइज जो शब्द आपको दे रखा है, इसके सभी व्यंजनों को अपने पहले अक्षर से, सभी व्यंजनों को अपने पहले अक्षर से बदलना है और सभी स्वरों को अगले अक्षर से बदलना है। तो आपको क्या करना है, निशान लगाने कौन कौन से स्वर हैं, कौन कौन से व्यंजन हैं। तो मैं स्वर आपको पता है कम होते हैं, तो स्वरों पर आप टिक कर लीजिए। अगर मैं इसमें स्वर देखूं, ए ई आई ओ यू होता है, तो एक स्वर मेरा ये है यू, एक आता है ओ और एक आता है आई और एक ई। ये स्वर है मेरे, और इनको बदलना है किससे, स्वरों को अपने अगले अक्षर से बदल देना है, अगले अक्षर से। तो सबसे पहले काम मैं यही करता हूं, इस स्वरों को अगले अक्षर से बदलूंगा, उसके बाद जो व्यंजन है उसको उससे पहले अक्षर से बदलना है। तो देखता हूं व्यंजन को पहले अक्षर से बदलना है, तो सी को अगर मैं पहले अक्षर से बदलूंगा तो सी के पहले कौन सा अक्षर आता है दोस्तों, बी। अब मेरे को क्या करना है, स्वरों को अगले अक्षर से, यू के बाद आता है वी, ये आ गया। फिर आगे आपके पास व्यंजन है, व्यंजन को पहले से बदलना है तो आर आ गया। टी फिर से व्यंजन है, तो आर के पहले क्या आता है, एस, ओ सॉरी टी के पहले क्या आता है, एस, एस से बदल दिया मैंने। ओ मेरा स्वर है, इसको अगले से बदलना है, ओ के बाद आता है पी। एम, एम के पहले क्या आता है, एल। आई, आई के बाद आ गया जे, जे जेड से पहले वाला, जेड से पहले वाला अक्षर कौन सा होता है दोस्तों, जेड से पहले आता है वाई। अब ई, ई के नेक्स्ट वाले से बदलना है एफ। तो जैसे उसने कहा मैंने उसे बदल दिया। फिर अगला क्वेश्चन और भी कहता है, वो कहता है कि सभी को वर्णमाला के अनुसार फिर से लगाना है। वर्णमाला के अनुसार अगर मैं लगाऊंगा, जैसे वर्णमाला के अंदर होते हैं, तो पहले करेक्टर इनमें से कौन सा आएगा, बी आएगा, बी लिखा हुआ है मेरा। बी के बाद कौन सा आएगा दोस्तों इनमें से, <clears throat> तो बी से आप गिनना स्टार्ट कर सकते हो, B C D E F, F आपको मिल गया तो एफ यहां आ जाएगा। एफ के बाद जी एच आई जे, जे आ गया, के एल, एल आ गया मेरे पास, M N O P Q R, R आ गया मेरे पास, एस, एस भी है मेरे पास, टी है नहीं, यू है नहीं, वी है मेरे पास, डब्ल्यू एक्स वाई, मेरे पास आ गया वाई, जेड है नहीं। तो मैंने क्या किया, वर्णमाला क्रम में लगा दिया जैसे उसने बोला है। उसके बाद में लगाने पर, उसके बाद में कहता है कि दाएं सिरे से चौथा अक्षर मेरे को बताओ। ये बायां हो गया, ये दायां हो गया, दाएं सिरे से चौथा, पहला ये रहा, दूसरा ये रहा, तीसरा ये रहा, चौथा ये रहा, मेरा आंसर आ गया आर। तो इस तरीके से आपको करना है दोस्तों। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, फाइनल क्वेश्चन की ओर। इसके बाद हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। आपके पास कुछ शब्द दे रखे होते हैं एग्जाम के अंदर, तो आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इन शब्दों को क्या लगाओ, वर्णमाला जो आपके शब्दकोश के अनुसार लगाओ। तो आप जैसे डिक्शनरी के अंदर वर्ड देखते हैं तो पहले क्या आता है, ए वाले आते हैं, फिर बी वाले आते हैं, फिर सी वाले आते हैं। उसी तरीके से आपको यहाँ पे करना है। आपको क्या करना है, तो आपने देखा कि डिक्शनरी के अंदर पहले कौन सा आएगा, तो मैंने देखा सभी के पहले T R T R T R से शब्द स्टार्ट हो रहे हैं। मतलब टी आर जो आपका कॉमन पार्ट है उसको आप क्या कर दो, कैंसिल कर दो। अब आपकी जो कंपैरिजन बच गई बाकी के जो शब्द हैं उनसे बच गई। इसमें आई बच गया, आई वी एल, इसमें ओ डी बच गया, ओ पी एच वाई बच गया, डबल ओ पी बच गया। अब देखो इनमें से सबसे पहले कौन सा आएगा, ओ आता है पहले या आई आता है? मुझे पता है आई आता है पहले, बाकी सब में ओ है, तो मुझे पता है कि सबसे पहला कौन सा आएगा, दो नंबर वाला करेक्टर आएगा। इसकी प्रायोरिटी हो गई। अब मेरे को इसको तो देखना ही नहीं है। अब बाकी देखिए, बाकी में से अगला करेक्टर कौन सा आएगा, पहले नंबर पे तो आ गया दो नंबर वाला। अब ओ ओ ओ ओ, फिर से सब में क्या है, कॉमन है, तो मैंने ओ भी काट दिया, ओ भी इधर से काट दिया, ओ इधर से काट दिया, ओ इधर से काट दिया। अब बच गया जो मेरे पास, उसमें देखनी L L P H Y O P. अब एल आता है पहले, पी आता है या ओ आता है? मुझे पता है पहले एल आता है, L M N O P इस तरीके से आता है। तो पहले एल आएगा तो मैं एल वाला लिख लूंगा, तो यानी पहले शब्द वाला मेरे पास आ गया दूसरा नंबर। तो ये भी सॉर्ट आउट हो गया, ये भी सॉर्ट आउट हो गया। अब मेरे पास रह गए एक, दो और तीन वर्ड, तीन वर्ड रह गए। अब मैंने देखा कि इसके पास तो डी बचा हुआ है और इनके पास क्या बचा हुआ है, पी एच वाई बचा हुआ है, ओ पी बचा हुआ है। तो मुझे पता है कि डी पहले आता ही आता है, तो अगला अक्षर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। अब देखना है कि मेरे को इनमें से पहले कौन सा आएगा। अब पहले पी आता है या पहले ओ आता है, मेरे को ये देखना। अपने को पता है कि पहले क्या आता है, ओ आता है, तो पहले वाला ये आ जाएगा। तो इसका सही क्रम क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा दो एक तीन पाँच चार, ये आपके ऑप्शन के अंदर आपको मिल जाएगा। तो आपको इस तरीके से शब्दों को क्या करना है दोस्तों, वर्णमाला क्रम के अंदर लगाना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सभी तरीके के क्वेश्चन पसंद आए होंगे। अगर अच्छे लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और study shot को करें सब्सक्राइब। धन्यवाद दोस्तों।